Hello friends, vblogseducation में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे इन्फॉर्मेशन के बारे में। आज का टॉपिक है इन्फॉर्मेशन ए कॉन्सेप्चुअल अप्रोच। तो इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि इन्फॉर्मेशन क्या होती है। तो अगर आपको अच्छे से समझना है तो सबसे ईजी चीज़ है कि आप डेली लाइफ के एग्जाम्पल को यूज किया कीजिए। अगर आप डेली लाइफ के एग्जाम्पल के थ्रू किसी चीज़ को समझने की कोशिश करेंगे तो आपको आसानी से समझ में आएगी। तो इस वीडियो में हम क्या कवर करेंगे, इस वीडियो में हम इन्फॉर्मेशन से जुड़ी अधिकतर जानकारी को कवर करेंगे, जिसमें data क्या होता है, types of data, information को कैसे जनरेट किया जाता है, यानी कि इन्फॉर्मेशन को कैसे बनाया जाता है, या इन्फॉर्मेशन को कौन-कौन सी फॉर्म में हम देख सकते हैं, यानी कौन-कौन सी उसकी फॉर्म होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं। तो हम सबसे पहले देखते हैं कि हम लोग आजकल इन्फॉर्मेशन से घिरे हुए हैं। तो इन्फॉर्मेशन से घिरे हुए का मतलब है आजकल हमारे आसपास इतनी इन्फॉर्मेशन है, पर हम वही इन्फॉर्मेशन लेते हैं जो हमारी ज़रूरत की होती है। अगर हमें ज़रूरत ही नहीं है किसी इन्फॉर्मेशन की तो वो हमारे लिए वैल्यूएबल नहीं है। तो देखते हैं हम इसमें आगे। वैसे सही मायने में इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत तो नहीं होती है जो एग्ज़ाम वाले दिन पूछते हैं कि भाई एग्ज़ाम कौन सा है आज, तो उनके लिए भी इन्फॉर्मेशन काफ़ी मैटर करती है, क्योंकि उनको उसी दिन पढ़ना होता है कि जिस दिन एग्ज़ाम होता है। चलिए जोक सपाट आगे शुरू करते हैं। तो यहाँ पे पहला है कि इन्फॉर्मेशन क्या है। तो यहाँ पे इन्फॉर्मेशन क्या है, जो इसकी डिफिनेशन दी गई है उससे क्लियर हो रहा है कि इन्फॉर्मेशन ऑर्गेनाइज्ड और क्लासिफाइड data है, जिसकी वैल्यू उस व्यक्ति के लिए ज़्यादा है जो इन्फॉर्मेशन चाहता है। तो मैं आपको हिंदी में बता रहा हूँ, जो लिखा है उससे मैं अलग बता रहा हूँ, तो आप पढ़ भी सकते हैं और मेरी बात को सुनिए तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। तो हम इन्फॉर्मेशन को प्रोसेस data भी कह सकते हैं, मतलब हमारे पास कोई data होता है उसको हम प्रोसेस कर देते हैं तो वो इन्फॉर्मेशन बन जाती है। इसको मैं आपको सबसे लास्ट में वीडियो के बताऊंगा कि इन्फॉर्मेशन कैसे बनाई जाती है data को प्रोसेस करके। तो इसका एग्जाम्पल के थ्रू मैं बताऊंगा तो उसको आसान से आपको समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर इन्फॉर्मेशन की कुछ कैरेक्टरिस्टिक भी दी गई हैं। तो इसमें देखिए टाइमलीनेस, एक्यूरेट और कंप्लीटनेस। तो यहाँ पे इसका मतलब क्या है, टाइमलीनेस का मतलब है कि इन्फॉर्मेशन हमेशा टाइम पे मिले, कि जैसे किसी को ज़रूरत है जिस टाइम पे उस टाइम पे मिले। जैसे कि एक एग्जांपल के थ्रू समझ सकते हैं, जैसे आप कहीं बाहर विजिट करने गए या आप टूरिस्ट प्लेस पे गए, आपके पास इन्फॉर्मेशन नहीं है वहाँ पे कि आपको क्या घूमना है या क्या खाना है या कहाँ वहाँ पे आपको रुकना है। तो अगर आपको उस टाइम पे इन्फॉर्मेशन आपको नहीं मिली कि आपको वहाँ पे क्या चीज़ घूमने वाली है, कौन सी जगह पे आप खा सकते हैं अच्छा खाना, या कौन सी जगह पे आप आराम से रह सकते हैं, तो आपके लिए कोई वैल्यूएबल नहीं रही वो इन्फॉर्मेशन, क्योंकि आपको टाइम पे नहीं मिली, क्योंकि आपका तो घूमने का प्लान था वो तो फेल हो गया। तो यहाँ पे टाइमलीनेस बहुत इंपॉर्टेंट करेक्टर इसका है।
तो एक्यूरेसी की बात करते हैं कि इन्फॉर्मेशन एक्यूरेट होनी चाहिए। तो एक्यूरेट का मतलब है एकदम करेक्ट इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। जैसे कि आप गूगल से ही हम लोग ज़्यादातर डिपेंड हैं कि गूगल से पूछते हैं कि ये प्लेस कहाँ पे है। तो कभी-कभी क्या होता है, गूगल मैप पे हम लोग डालते हैं तो गूगल मैप गलत इन्फॉर्मेशन हम लोगों को प्रोवाइड कराता है कभी-कभी। जैसे कि आप जाते हैं, आगे रास्ता बंद होता है, तो वो क्या होता है कि आप गूगल मैप ने आपको एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन नहीं प्रोवाइड की, तो आप गलत जगह फंस गए। तो इसका मतलब है एक्यूरेसी भी बहुत ही इंपॉर्टेंट करेक्टर है इन्फॉर्मेशन का। तो यहाँ पे तीसरा है कंप्लीटनेस। कंप्लीटनेस का मतलब है इन्फॉर्मेशन कंप्लीट होनी चाहिए। वैसे भी कहा जाता है कि आधी इन्फॉर्मेशन हमेशा ख़तरनाक होती है, तो completeness of information is very important character. तो आगे चलते हैं हम इसमें। यहाँ पे आप देखिएगा ये एक पिरामिड बना है, इसमें देखिए data, इंफॉर्मेशन, नॉलेज और विजडम, हम चारों को कवर करेंगे, देखेंगे कि ये क्या-क्या होते हैं। तो data इंफॉर्मेशन तो मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू समझा दूंगा, जिसको आप बिल्कुल एकदम क्लियर हो जाएगा आपको। उसके बाद नॉलेज और विजडम को भी उसी एग्जांपल को आगे बढ़ाते हुए आपको कवर कराऊंगा, तो इसको आप ध्यान से देखिएगा। जैसे कि data क्या है, data एक रॉ मटेरियल की तरह होता है। तो रॉ मटेरियल का मतलब आप समझते होंगे, जैसे कि जब कॉटन बनाया जाता है यानी कि रुई, तो उसके लिए रॉ मटेरियल क्या होता है, उसके लिए रॉ मटेरियल होता है कपास। कपास के बिना रुई बन नहीं सकती। तो ऐसे ही इन्फॉर्मेशन अगर चाहिए तो उसके लिए data होना चाहिए, बिना data के इन्फॉर्मेशन बन ही नहीं सकती। तो इसको हम समझते हैं आगे कि data क्या है। तो यहाँ पे अगला है कि data क्या है। तो यहाँ पे आपको डिफिनीशन दी होगी, काफ़ी ईजी मैंने डिफिनीशन दी है यहाँ पे ताकि आपको याद हो जाए। हालांकि अगर आप एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं तो आपको डिफिनीशन याद करने की ज़रूरत भी नहीं है, आप अपने आप ही लिख सकते हैं किसी भी एग्जाम में। तो यहाँ पे देखिएगा data क्या है। data एक रॉ मटेरियल की तरह होता है जो किसी ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म में नहीं होता है। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ जिससे आप data और इन्फॉर्मेशन दोनों को एक साथ समझ सकते हैं। आप सबके पास मोबाइल होते हैं, आप मोबाइल में अपने दोस्तों के नंबर सेव करते हैं, ठीक है। तो आप नंबर डालते हैं तो आप साथ में नाम भी डालते हैं कि ये नंबर इस नाम से डाला है हमने, तो यानी दोनों के नाम और नंबर एक साथ सेव होते हैं। तो क्या करिए कि अगर आप नाम ना डालें, सिर्फ नंबर ही सेव कर लीजिए, तो क्या आपको पता चलेगा कि कौन सा नंबर किसका है? नहीं पता चलेगा, बिल्कुल भी नहीं पता चलेगा, क्योंकि आपके पास सिर्फ नंबर होंगे, आपके पास नाम तो होगा ही नहीं कि ये नंबर किसका है। आपके पास सौ नंबर हैं तो आपको तो नहीं पता चलेगा कि ये नंबर किसका है। तो आप अगर सिर्फ नंबर सेव करते हैं तो वो क्या है आपके लिए, एक data है, क्योंकि आपको data है, आपको ऑर्गेनाइज फॉर्म में है नहीं, आपको पता भी नहीं कौन सा नंबर किसका है। तो आप वो इसको आप data मान सकते हैं या उसको data कह भी सकते हैं। तो अगर आप नंबर के साथ में नाम भी सेव कर रहे हैं, तो अगर आप नंबर के साथ नाम डाल देते हैं कि पर्टिकुलर नंबर इस नाम से सेव किया हमने, तो क्या हो गया, वो आपकी इन्फॉर्मेशन बन गई। तो आपके पास इन्फॉर्मेशन आ गई कि ये नंबर मेरे इस दोस्त का है या ये नंबर इस दोस्त का है, तो आपको पर्टिकुलर नंबर अपने सेव हो जाएंगे, आपके लिए वो इन्फॉर्मेशन हो गई। तो इस एग्जाम्पल से आप ज़्यादातर समझ गए होंगे कि data और इंफॉर्मेशन में क्या डिफरेंस है और दोनों क्या होते हैं। ठीक है, अगर ना समझ में आया हो तो आप कोई क्वेरी हो इसकी तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो अभी इसी एग्जांपल से हम नॉलेज और विजडम को पता करते हैं कि ये दोनों चीज़ें क्या हैं। तो नॉलेज क्या होती है, अब उसी को आगे समझते हैं कि आपके पास सभी दोस्तों के नंबर आ गए। अब आपने क्या किया, नंबर है आपके, नाम भी है, आपके पास इंफॉर्मेशन है। अब क्या है, आप उस इंफॉर्मेशन को यूज करते हैं, आप उस इंफॉर्मेशन को यूज करते हैं तो उसको नॉलेज में बदल देते हैं। आप कैसे उसको यूज कर रहे हैं, आप उसको यूज कैसे करेंगे, आप उसको कॉल करने के लिए यूज करेंगे या आप उसको व्हाट्सएप करने के लिए यूज करेंगे। यानी कि आपने उस नंबर को याद भी कर लिया, कुछ नंबर आपको याद भी हो जाते हैं कभी-कभी, तो वो क्या है, आपकी नॉलेज हो गई। वो इन्फॉर्मेशन थी, अब वो नॉलेज में बदल गई क्योंकि आपने उसे याद कर लिया। ठीक है, तो ये आपकी है नॉलेज, यानी आपके ज्ञान में बढ़ोतरी हो गई है। तो अब आगे बढ़ते हैं कि विजडम क्या होता है। तो विजडम एक वो तरीका है कि जिससे आप कोई ऑब्जेक्टिव को फुलफिल करते हैं, तो आपके पास नॉलेज है, उस नॉलेज के थ्रू आप उस ऑब्जेक्टिव को कैसे फुलफिल करेंगे, तो ये आपके लिए एक विजडम है। तो इसी एग्जाम्पल को आगे ले चलते हैं। तो देखिए आपके पास नंबर है, अब आप उसका यूज किस काम में करेंगे ये तो आपकी विजडम पे डिपेंड करता है ना। आप उसका यूज करेंगे फ़ोन करने में, या किसी को कोई आपसे माँगता है नंबर तो आप उसको दे सकते हैं, या उससे कांटेक्ट करने के लिए मेनली यूज करेंगे उस नंबर का, तो ये आपके विजडम के थ्रू आता है। तो यहाँ पे आपको क्लियर हो रहा होगा कि data, इंफॉर्मेशन, नॉलेज और विजडम क्या है और इनमें क्या अंतर है। तो आगे चलते हैं, यहाँ पे data के कुछ टाइप भी दे रखे हैं, तो इन टाइप्स को भी हम थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पे पहला क्या है, नॉमिनल data, दूसरा है ऑर्डिनल data, तीसरा है इंटरवल data, चौथा है रेशियो data. तो इनके बारे में आपको बताता हूँ, एग्जाम्पल के थ्रू बताऊँगा, आपको एकदम क्लियर हो जाएगा ये। तो नॉमिनल data से हम समझते हैं कि नॉमिनल, आपको इसमें नाम में ही पता चल रहा होगा, इसमें आएगा नेम, आप इससे इसको अटैच कर सकते हैं कि नेम मतलब नॉमिनल। तो यहाँ पे एग्जाम्पल के थ्रू देखते हैं नॉमिनल data. इसमें क्या होता है कि एक नेम या किसी जाति सूचक या नाम मात्र को ये एक संबोधित करता है, या ये समझ सकते हैं इसको डिनोट करेगा। तो यहाँ पे जेंडर से ही समझ लेते हैं। जैसे जेंडर में आपको मैं बताता हूँ, एक होता है मेल, एक होता है फीमेल। ठीक है, तो आप अगर इस डाटे को एक लगाते हैं, जैसे एक नंबर पे आपने रखा मेल, दो नंबर पर रखा फीमेल, ठीक है, तो इसका मतलब यहाँ पे ये नहीं होता है कि मेल फीमेल से बड़ा है, या अगर हम एक नंबर पे फीमेल रख दें या दो नंबर पे मेल रख दें तो इसका मतलब ये भी नहीं कि फीमेल मेल से बड़ा है। यानी दोनों की अपनी इंपॉर्टेंस है, दोनों अपनी जगह पे हैं। बस हमने यहाँ पे इनको केवल एक नंबर दिया है ताकि हम इनको जान सकें कि कौन सा कौन सा नंबर पे है। यहाँ पे इस नंबर से ये कभी नहीं डिनोट होगा कि कौन सा बड़ा है या किसकी इंपॉर्टेंस ज़्यादा है। तो ये data होता है। जैसे कलर में, कलर में आप एक नंबर पे क्या रख दीजिए, आप एक नंबर पे ब्लैक कलर रख दीजिए, दूसरे पे ब्लू रख दीजिए, तीसरे पे आप येलो रख दीजिए। तो इसका मतलब ये नहीं है कि ब्लैक ब्लू से ज़्यादा अच्छा कलर है या ब्लू येलो से ज़्यादा अच्छा कलर है। तीनों की अपनी अपनी इंपॉर्टेंस है, बस इनको केवल सीरियल नंबर दिया गया है कि ये यहाँ पर है, क्योंकि किसी ना किसी को तो सीरियल नंबर देना ही पड़ेगा हमें। तो इसलिए यहाँ पे ये नॉमिनल data होता है, उसको खाली आप नेम से डिनोट कर सकते हैं, बाकी इसमें कुछ नहीं होता है एक्स्ट्रा। अब आते हैं हम ऑर्डिनल data पे। ऑर्डिनल data आप नेम से पता चलेगा, ऑर्डर। ऑर्डर से आप समझ सकते हैं ग्रेड या रैंक। यहाँ पे एग्जांपल है, जैसे आप समझ सकते हैं ऐसे कि जैसे कोई रेस हो रही है, रेस में एक होगा जो पहले नंबर पे आएगा, एक होगा जो दूसरे नंबर पे आएगा, एक होगा जो तीसरे नंबर पे आएगा। तो इससे आप समझ सकते हैं यहाँ पे नंबर की वैल्यू है, यहाँ पे इन नंबर की वैल्यू है। आपको नॉमिनल में इनकी वैल्यू नहीं थी, ये केवल सीरियल नंबर दिए गए थे, पर यहाँ पे इनकी वैल्यू है क्योंकि यहाँ पर रैंक प्रोवाइड की गई है, यानी ऑर्डर में रखे गए, यानी एक वाला ज़्यादा बेस्ट है मतलब तभी वो फर्स्ट आया, दो नंबर वाला उससे कम थोड़ा बेस्ट है, और तीन नंबर वाला उनसे भी थोड़ा कम बेस्ट है तो वो तीसरे नंबर पे आया। यानी उनको रैंक प्रोवाइड की। जैसे क्लास में नंबर मिलते हैं तो कोई फर्स्ट डिवीज़न लाता है, कोई सेकंड डिवीज़न लाता है, कोई थर्ड डिवीज़न लाता है। तो यहाँ पे उनकी एक क्वालिटी के आधार पे उनको नंबर दिए जाते हैं, यानी ऑर्डर में उनको रखा जाता है। तो ये ऑर्डिनल data होता है। अब आते हैं इंटरवल data पे। तो इंपॉर्टेंट ये है कि काफ़ी कुछ समझ में नहीं आता इंटरवल data में। तो यहाँ पे इंटरवल data को हम टेम्परेचर स्केल से समझते हैं। तो यहाँ पे आगे मैं आपको बताता हूँ टेम्परेचर स्केल से। जैसे इंटरवल data है तो इंटरवल का मतलब क्या होता है, जैसे हम कोई मूवी देखते हैं, जब हम जाते हैं मल्टीप्लेक्स में मूवी देखने, तो बीच में हमको इंटरवल मिलता है उसमें। तो इंटरवल क्या होता है, एक स्पेस होता है, दो लोगों के बीच का एक स्पेस, वो इंटरवल होता है, ठीक है। तो जैसे हम क्लास करते हैं, स्कूल कॉलेज में हम पढ़ते हैं, तो बीच में हमको इंटरवल एक टाइम मिलता है जिसमें हम उसमें हम अपना खाना वाना खाते हैं या आराम करते हैं, तो वो इंटरवल होता है, यानी एक बीच का समय। तो यहाँ पे क्या है, टेम्परेचर स्केल से समझते हैं। एक डिग्री सेल्सियस होता है उसमें, दो डिग्री सेल्सियस होता है उसमें, तीन डिग्री सेल्सियस होता है, ऐसे वो डिग्री सेल्सियस में पूरा स्केल होता है। अब इसमें क्या है, इंटरवल स्केल में कभी ट्रू जीरो वैल्यू नहीं होती है। ट्रू जीरो का मतलब आप समझ सकते हैं मीनिंगफुल जीरो नहीं होता है। किस लिए? क्योंकि आप क्या कहेंगे कि आज जीरो टेम्परेचर है, इसका मतलब क्या हुआ, टेम्परेचर है ही नहीं। मगर ऐसा तो होता नहीं है, टेम्परेचर या तो गर्म होगा यानी ज़्यादा होगा, या मौसम ठंडा होगा तो टेम्परेचर कम होगा। पर कभी आप ये नहीं कह सकते कि टेम्परेचर आज है ही नहीं यानी जीरो है, कभी नहीं कह सकते। जीरो पे भी ठंड होती है, तो आप ये नहीं कह सकते हैं कि यहाँ पे जीरो पे कोई टेम्परेचर नहीं होता है। टेम्परेचर हमेशा रहेगा, या तो वो गर्म रहेगा या ठंडा रहेगा, ठीक है। तो इससे समझ सकते हैं आप कि टेम्परेचर होता है, उसकी कोई जीरो वैल्यू नहीं होती है। तो आपको एक चीज़ और बताता हूँ, जैसे टेन डिग्री सेल्सियस और ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है? दोनों के बीच का डिफरेंस है टेन, ठीक है, यहाँ पे टेन है, तो यहाँ पे इंटरवल, इसको कहते हैं ये इंटरवल, यानी इन दोनों के बीच का ये इंटरवल है टेन। पर आप ये नहीं कह सकते हैं कि जो बीस है वो दस का दो गुना है टेम्परेचर में, नहीं कह सकते आप। क्यों नहीं कह सकते? आप इसलिए नहीं कह सकते कि डिग्री सेल्सियस यानी टेन डिग्री सेल्सियस को आप फ़ॉरेनहाइट में चेंज करिए तो आएगा फिफ्टीन डिग्री फ़ॉरेनहाइट, ठीक है। और ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस को आप फ़ॉरेनहाइट में चेंज करते हैं तो आएगा सिक्सटी एट डिग्री फ़ॉरेनहाइट। तो आप यहाँ पे देखिए, यहाँ तो डबल दिख रहा है आपको कि दस का दो गुना है, यानी जो बीस डिग्री सेल्सियस है वो दस डिग्री सेल्सियस का दुगना गर्म है, पर नहीं है। पर फ़ॉरेनहाइट में देखिए यहाँ पे पचास फ़ॉरेनहाइट है, यहाँ पे सिक्सटी एट है, तो यहाँ पे दुगना कैसे हो सकता है? तो यहाँ पे दुगना इसका नहीं है, ठीक है, यहाँ पे दो गुना नहीं है, तो हम इसको दो गुना गर्म नहीं कह सकते कि आज बीस डिग्री सेल्सियस है तो वो दस डिग्री सेल्सियस का दो गुना गर्म है, तो हम इसको ये नहीं कह सकते। तो ये इंटरवल होता है कि यहाँ पे एक इंटरवल है दस का, वो हमेशा मेंटेन रहेगा दस का इंटरवल। बीस से तीस जाएंगे तब भी इंटरवल दस का ही मेंटेन रहेगा, अगर हम तीस से चालीस जाएंगे तब भी दस का इंटरवल रहेगा। तो आप इससे समझ सकते हैं कि इंटरवल data क्या होता है। अब आते हैं हम रेशियो data पे। रेशियो data इंटरवल data की तरह होता है, मगर उसमें थोड़ा सा डिफरेंस है। जैसे मैं आपको फिर से बताता हूँ, यहाँ पे आपको एग्जांपल दिया था वेट इन पाउंड, ठीक है। अब जैसे आप समझिए किसी का वेट दस किलो है, ठीक है, दस के जी वेट है, एक का बीस के जी वेट है, तो आप कैसे समझेंगे दोनों के बीच का इंटरवल कितना हुआ इसमें दस, ठीक है, बीच का इंटरवल दस हुआ। पर आप यहाँ पे कह सकते हैं कि जो बीस किलो का आदमी है वो दस किलो के आदमी से दुगना भारी है। कैसे? क्योंकि आप इनका जब रेशियो निकालेंगे तो आपका रेशियो कितना आएगा दो, ठीक है, ये आपका दो रेशियो आएगा। तो रेशियो इंटरवल का मतलब यही होता है, आपका रेशियो आ गया दो, तो आपका जो ये दो आया है यही आपका रेशियो data है, ठीक है। जो बीच का इंटरवल भी इसमें था दस, और उसका data यहाँ पे जो रेशियो आया है वो आ गया दो। तो यहाँ पे ये इंटरवल से इस तरह से अलग होता है, क्योंकि आप वेट को किसी भी यूनिट में आप देखिए वो हमेशा दुगना ही मिलेगा आपको, पर टेम्परेचर में आपको कभी दुगना नहीं मिलेगा। जैसे मैंने आपको बताया था ten degree Celsius fifty Fahrenheit के बराबर होता है और twenty degree Celsius sixty eight Fahrenheit के बराबर होता है, तो वो दुगना नहीं है। पर वेट में क्या है, आप चाहे पाउंड में देखिए चाहे किलो में देखिए, वो हमेशा दुगना ही रहेगा। तो यहाँ पे रेशियो एक बनता है, वहाँ पे जब दुगना होता है तो वहाँ पे रेशियो बन जाता है। जैसे दुगना है, जब दस का दुगना बीस है तो दो गुना मतलब दो उसका रेशियो हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे इससे समझ सकते हैं, ये ज़्यादा हालांकि एग्ज़ाम में नहीं होता है, तो आप इसके बारे में जितना कम है उतना ही जान लीजिए, आपको ज़्यादा इसमें दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही आसान है, इतने ही समझ सकते हैं आप इसको। तो आगे चलते हैं हम।
अब यहाँ पे नेक्स्ट है हमारा हाउ टू जनरेट information. कि हम इंफॉर्मेशन को जनरेट कैसे करते हैं, कि हम कभी इंफॉर्मेशन अपने आप भी जनरेट करते हैं या कभी अपने आप हो जाती है जनरेट। तो हम यहाँ पे कुछ दिए गए हैं किस किस तरह से होती है। यहाँ पे देखिए सात तरह दिए गए हैं। ऑब्जर्वेशन के थ्रू, थॉट प्रोसेस यानी एक्सपेरिमेंट जो है नीचे वो भी है, प्रोसेसिंग ऑफ data है, इवेंट्स है, इवैल्यूएशन है। तो आप इसमें जनरेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे स्टार्ट करते हैं ऑब्जर्वेशन से। मैं इनके बारे में आपको सिर्फ बताऊंगा, आप उसी से समझ जाएंगे कि क्या होता है ये। तो ऑब्जर्वेशन से शुरू करते हैं। तो ऑब्जर्वेशन से information जनरेट का मत, करने का मतलब यह होता है कि जो आप देख के ऑब्जर्व कर रहे हैं सिर्फ वो ही नहीं, आप छूकर ऑब्जर्व कर रहे हैं या स्मेल करके भी ऑब्जर्व कर रहे हैं या आप उसको महसूस कर रहे हैं, वो भी उसमें शामिल होता है। तो ऑब्जर्वेशन का मतलब होता है आप सभी चीज़ों को देख के ऑब्जर्व कर रहे हैं, मतलब आप उसको देख के महसूस कर रहे हैं या छू के पता कर रहे हैं, तो उसको ऑब्जर्वेशन के थ्रू information जनरेट होती है। आपको एग्जाम्पल के थ्रू बताता हूँ कि कैसे जनरेट होती है। जैसे कि आप मौसम देखते हैं, मौसम में आपको गर्म लगता है या कभी ठंडा लगता है। जैसे इस टाइम ठंड का मौसम है तो आपको ठंडा लग रहा है, तो ठंडा लग रहा है तो आपने महसूस किया है ठंड को, तो आपने महसूस किया तो उससे एक इन्फॉर्मेशन क्या जनरेट हुई कि आज टेम्परेचर कम है। ठीक है, जैसे आपको गर्मी लगी है बाई चांस, तो आपको लगेगा कि आज मौसम गर्म है, तो इससे इन्फॉर्मेशन क्या जनरेट होती है कि आज टेम्परेचर ज़्यादा है। तो आप अगर उसको स्केल पे देखेंगे तो टेम्परेचर ज़्यादा है तो हमको गर्म लग रहा है, टेम्परेचर कम है तो हमको ठंडा लग रहा है। तो इसके थ्रू आपने इन्फॉर्मेशन एक जनरेट कर ली है। ठीक है, आप ऑब्जर्वेशन इसी से समझ सकते हैं, इसी एग्जाम्पल के थ्रू कि ऑब्जर्वेशन के थ्रू जनरेट कैसे होती है इन्फॉर्मेशन। आगे चलते हैं हम थॉट प्रोसेस पे। थॉट प्रोसेस का मतलब है कि हम सोचने समझने की शक्ति, उससे हम इन्फॉर्मेशन को कैसे जनरेट करते हैं। तो सोचने समझने की शक्ति से हम कैसे जनरेट करते हैं, जैसे आप पुराने समय में चले जाइए कि जब सूर्य ग्रहण या चंद्र ग्रहण होता था, तो सूर्य ग्रहण जब होता था तो लोग कहते थे कि सूर्य को राहु ने घेर लिया है, यानी राहु ने ढक लिया है। तो ये सबकी मान्यता थी सिर्फ कि इसीलिए सूर्य ग्रहण होता है क्योंकि उसे राहु ढक लेता है। पर धीरे धीरे जब हमारी सोच विकसित होती गई, थॉट प्रोसेस आगे बढ़ती गई, जब हमने सोचना अच्छे से स्टार्ट किया, हमने थोड़ा देखा, तो हमको पता चला कि नहीं, राहु ने नहीं ढका है, यहाँ पे दूसरा ही एक मीनिंग है कि सूर्य ग्रहण क्यों पड़ता है। तो सूर्य ग्रहण क्यों पड़ता है तो इसका हमें पता चल गया कि कैसे पड़ता है। तो ये हमारी थॉट प्रोसेस है, इसके थ्रू हमने information जनरेट की कि सूर्य ग्रहण कैसे पड़ता है। ठीक है, अब हम आगे चलते हैं प्रोसेसिंग ऑफ data. आपके पास कोई data है, आप उसको प्रोसेस कैसे करते हैं, इसके थ्रू आप information जनरेट कर सकते हैं। जैसे आप क्लास में हैं, क्लास में क्या होता है, आपका नेम होता है, ठीक है, वो आपका एक data है। आपके क्लास टीचर के पास आपके नेम होंगे, ठीक है, वो data है सिर्फ। अगर उसके पास नेम के साथ में उसने आगे आपके रोल नंबर लिख रखे हैं, उसके बाद आपके फ़ोन नंबर लिख रखे हैं, उसके बाद उसने आपकी ईमेल आईडी लिख रखी है, तो उसके पास वो इन्फॉर्मेशन हो गई। तो उसने एक data को इन्फॉर्मेशन में चेंज कर लिया, यानी उसने data को प्रोसेस कर दिया है, ठीक है। इसके बारे में मैं आपको लास्ट में बताऊंगा, मैंने आपको पहले बताया था प्रोसेसिंग ऑफ data, मैं आपको सबसे लास्ट में बताऊंगा वीडियो के, ध्यान से देखिएगा लास्ट तक वीडियो। अब हम आते हैं एक्सपेरिमेंटेशन पे। एक्सपेरिमेंटेशन पे तो एक्सपेरिमेंटेशन से कैसे जनरेट होती है इन्फॉर्मेशन। हाल ही में आप केस ले लीजिए कोरोना। कोरोना में हमने क्या किया, कोरोना जब तक था हमको उसके बारे में कुछ भी नहीं पता था, तो हमने क्या किया, एक्सपेरिमेंट किए कि कोरोना वायरस क्या है, उसकी साइकिल कितनी है, उस पर कौन-कौन सी दवाइयाँ असर करती हैं। तभी तो बीच में आया था कि आप मलेरिया की दवाई कोरोना में दे सकते हैं। ये भी एक एक्सपेरिमेंट के थ्रू ही information जनरेट हुई थी कि हम कोरोना में मलेरिया की दवाई दे सकते हैं जिससे मरीज़ ठीक हो रहे हैं, ठीक है। साइकिल उसकी कितनी होती है, ये भी उस जो हमने जनरेट किया इन्फॉर्मेशन, हमने एक्सपेरिमेंट किया जब कोरोना वायरस पे, तभी तो हमको पता चला। अब इसके थ्रू ये भी पता चल सकते हैं कि जैसे आपको बताया जाता था कि कोरोना वायरस के सिम्टम्स पता चलने में 10 से 15 दिन लगते हैं, तो हमको 10 से 15 दिन का क्वारंटाइन किया जाता था। तो हमको एक्सपेरिमेंट के थ्रू पता चला कि 10 से 15 दिन के अंदर ही सिम्टम्स पता चलते हैं, ना उसके बाद पता चलते हैं ना उससे जल्दी पता चलते हैं। तो ये एक्सपेरिमेंटेशन के थ्रू जनरेट कैसे हुई इन्फॉर्मेशन, ये उसका एग्जाम्पल था। तो एग्जाम्पल के थ्रू आप समझ सकते हैं कि एक्सपेरिमेंट के थ्रू हम कैसे information जनरेट करते हैं। आप देखते होंगे जितने रिसर्च पेपर हैं, एक्सपेरिमेंट हैं, उनके थ्रू इन्फॉर्मेशन इतनी जनरेट हुई कि इथेनॉल बनाया गया, आपने वीट ब्रांच से इथेनॉल बना लिया, कैसे बनाया उसकी इन्फॉर्मेशन होती है उसमें। तो यहाँ पे information जनरेट करना एक्सपेरिमेंट के थ्रू भी पॉसिबल है। अब आते हैं इवेंट्स पे। तो इवेंट्स का मतलब क्या है? इवेंट्स मतलब है कोई समारोह या मतलब कोई एक इवेंट हुआ है, जैसे कि ट्रेन का उद्घाटन हुआ, ठीक है, कोई नई ट्रेन चली, जैसे अभी वंदे भारत एक्सप्रेस चली थी, तो ट्रेन का उद्घाटन हुआ, तो उसके उद्घाटन से information कैसे जनरेट हुई है, आप समझने की कोशिश कीजिए। ट्रेन का उद्घाटन हुआ तो information ये जनरेट हुई कि किसने किया, ठीक है, किस स्टेशन से हुआ, ये भी एक information जनरेट हुई, ठीक है, उस ट्रेन की स्पीड क्या है, ये भी एक information जनरेट हुई वहाँ से, ठीक है, वो ट्रेन कहाँ से कहाँ तक चलती है, यानी उसका डेस्टिनेशन क्या है और कहाँ से वो स्टार्ट होती है, वो कौन सा स्टेशन है। तो आपके पास इतनी इन्फॉर्मेशन आ गई, यानी आपने information जनरेट की किसी इवेंट से। एक और एग्जांपल देख लेते हैं, जैसे क्रिकेट मैच आप लोग देखते होंगे, क्रिकेट मैच हो रहा है तो आपको पता चल जाएगा कि ये इवेंट हुआ है, ठीक है, यानी क्रिकेट मैच हुआ है। अब किस टीम के बीच हुआ है ये भी आपको पता चलेगा। information जनरेट हुई कि इंडिया और पाकिस्तान के बीच में ये क्रिकेट मैच हुआ है, ठीक है, कौन जीता ये भी आपको क्रिकेट मैच के इवेंट के थ्रू पता चल जाएगा, ये भी एक information जनरेट हुई।
अब आपको पता चले कि यह मैच हो कहाँ रहा है, ठीक है। ये मैच हो रहा है कोलकाता में ईडन गार्डन में, ठीक है। तो आपको इन्फॉर्मेशन पता चले कि हाँ ये कोलकाता में ईडन गार्डन नाम का एक स्टेडियम है, वहाँ पे मैच ये हुआ है। तो आपको स्टेडियम भी पता चल गया, स्टेडियम का नाम क्या है, कौन सी जगह पे है, ये भारत में स्थित है। आपके पास इन्फॉर्मेशन इतनी आ गई, तो यानी कि उस इवेंट से इन्फॉर्मेशन आपकी जनरेट हुई है, ठीक है। अगले पे चलते हैं। अगला क्या है, इवोल्यूशन। तो इवोल्यूशन क्या होता है? सबसे बढ़िया एग्जांपल इवोल्यूशन का ह्यूमन डेवलपमेंट। ह्यूमन डेवलपमेंट क्या है? हम लोग पहले क्या बताया जाता था, हम लोग बंदर थे, बंदर हमारे पूर्वज हैं, हमको ये बताया जाता था, ठीक है। धीरे धीरे इवोल्यूशन हुआ हमारा, तो हमने देखा कि आग कैसे बनती है, फिर हमने पहिए का आविष्कार कर दिया, पहिया कैसे चलता है, फिर हम देखते गए कि कौन सा जानवर है, तो उसके थ्रू हम क्या, हमारा इवोल्यूशन होता गया, तो हमको इन्फॉर्मेशन हमको मिलती गई कि ये क्या चीज़ है, ये पेड़ पौधे हैं, इससे क्या होता है, ये कौन सी औषधि बनती है, जड़ी बूटियाँ, ये सब हमको इवोल्यूशन के थ्रू पता चलता गया, ठीक है। तो सबसे बढ़िया एग्जाम्पल है इसका ह्यूमन डेवलपमेंट। तो यहाँ पे लास्ट है ड्रीम। अब आप सोचेंगे ड्रीम के थ्रू कैसे information जनरेट होती है, तो इंफॉर्मेशन ड्रीम के थ्रू कैसे जनरेट होती है? जैसे हम कोई सपना देखते हैं, बहुत लोग होते हैं सपना देखते हैं, अगले दिन उनको कुछ को याद रहता है, कुछ को नहीं याद रहता है। तो अगर हमने सपना देखा, अगर हमको याद है तो हम क्या करते हैं, अपनी डायरी में नोट कर लेते हैं। कुछ लोग होते हैं जो अपनी डायरी में अपना सपना नोट कर लेते हैं। तो इस सपने का सबसे ज़्यादा अच्छा यूज कौन करता है? उसका सबसे ज़्यादा यूज करता है साइकोलॉजिस्ट, ठीक है। जो साइकेट्रिस्ट होता है वो सबसे ज़्यादा यूज करता है, उस ड्रीम से वो इन्फॉर्मेशन को एक्सट्रैक्ट कर लेता है। तो इसका एक एग्जाम्पल है कि आपने अगर केमिस्ट्री पढ़ी होगी तो उसमें बेंजीन, आपको बेंजीन का फॉर्मूला नहीं पता होगा, अगर जिसको पता हो तो अच्छी बात है, मैं आपको फॉर्मूला बताता हूँ। इसका एक जो सूत्र है, मतलब क्या है, ये इसका स्ट्रक्चर है, ठीक है, इसका ये होता है इसका फॉर्मूला, ठीक है, सी सिक्स एच सिक्स, ठीक है, ये इसका स्ट्रक्चर है बेंजीन का। तो बेंजीन का स्ट्रक्चर किसने खोजा था? ये खोजा था केकुले ने, ठीक है। हालांकि मैं आपको यहाँ पे केमिस्ट्री नहीं बता रहा हूँ, मैं आपको ड्रीम का बता रहा हूँ कि ड्रीम के थ्रू कैसे इंफॉर्मेशन जनरेट हुई। तो केकुले क्या था कि इसके बारे में प्रचलित था कि केकुले जब बेंजीन का स्ट्रक्चर बना रहे थे तो बार बार वो लगातार फेल हो रहे थे, उनसे नहीं बन रहा था। तो एक बार उनको सपना आया कि छः जो छः सांप हैं, मतलब स्नेक, ठीक है, वो एक दूसरे को, मतलब एक दूसरे की पूंछ को अपने दांतों से दबाए थे। तो एक दूसरे की पूंछ को अपने दांतों से छः लोग दबाए थे, छः सांप। तो ऐसा स्ट्रक्चर उनके सामने सपने में आया, तो उन्होंने इसी स्ट्रक्चर के थ्रू बेंजीन का स्ट्रक्चर फॉर्म किया, ठीक है। तो उनको सपने के थ्रू ही इंफॉर्मेशन वो जनरेट हुई, तो उन्होंने उस बेंजीन के स्ट्रक्चर को इंफॉर्मेशन में जनरेट कर दिया, यानी इंफॉर्मेशन में बदल दिया। तो ये आप समझ गए होंगे, एग्जाम्पल के थ्रू मैंने बताया आपको। इनसे भी रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो आपको या कोई भी क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अब आगे चलते हैं।
अब आगे सबसे लास्ट टॉपिक है फॉर्म ऑफ इंफॉर्मेशन, कि इंफॉर्मेशन कौन-कौन सी फॉर्म में होता है। हालांकि बहुत सी फॉर्म होता है, मैं आपको केवल चार इंपॉर्टेंट फॉर्म बताऊंगा जिन फॉर्म में इंफॉर्मेशन होती है। ठीक है, सबसे पहले होती है ओरल इंफॉर्मेशन। जैसे ओरल इंफॉर्मेशन है, क्या होती है ओरल इंफॉर्मेशन, मैंने आपको दिया रखा है डेफिनेशन में, the information which provided by verbally known as oral information. मतलब जैसे कि एग्जांपल में मैं आपको बोल रहा हूँ, जैसे मैं आपको वीडियो बना के दे रहा हूँ, तो जो लिखा है मैंने सब वही नहीं बताया, मैंने अपनी तरफ से कुछ बताया, वो आपको कहीं रिटर्न नहीं मिलेगा, ठीक है, कहीं पब्लिश नहीं मिलेगा। जो मैंने बताया वो ओरली बताया आपको, तो वो आपके लिए ओरल इन्फॉर्मेशन हो गई है, क्योंकि आपको वो इन्फॉर्मेशन जाननी थी। तो मैंने आपको जो बताया है वीडियो में वो एक ओरल इन्फॉर्मेशन है। जैसे आप क्लास में लेक्चर लेते हैं तो टीचर आपको बताता है, केवल मुंह से समझाता है, नहीं लिख के नहीं बताएगा, केवल मुंह से समझाएगा, तो वो आपकी ओरल इन्फॉर्मेशन हो गई। ठीक है, तो यहाँ पे एग्जाम्पल है, देखिए ये टेलीफोन का, देखिए यहाँ पे डायग्राम दिया गया है। तो टेलीफोन कॉल है, जैसे मैंने स्टार्टिंग में कहा था जी, एग्ज़ाम एग्ज़ाम वाले दिन टेलीफोन से सब अपने दोस्तों से पता करते हैं कि आज एग्ज़ाम कौन सा है, क्योंकि उनको ये नहीं पता होता एग्ज़ाम कौन सा है। तो उनको इन्फॉर्मेशन तो मिलनी है कि टेलीफोन कॉल किया उन्होंने अपने दोस्त को, पूछा भाई आज कौन सा एग्ज़ाम है, तो उनको पता चल गया कि आज इस सब्जेक्ट का एग्ज़ाम है। तो क्या ये ओरल इन्फॉर्मेशन मिल गई उन्हें। लेक्चर्स, जैसे मैंने बताया आपको, टीचर लेक्चर देता है जब क्लास में, वो भी एक ओरल इन्फॉर्मेशन है। अब उसके बाद क्या है, कॉन्फ्रेंसेस। कॉन्फ्रेंस में आप कभी जाते हैं तो देखिए वहाँ पे लोग अपने पेपर पब्लिश करते हैं या पेपर अपना प्रेजेंट करते हैं आपके सामने, तो वो भी एक ओरल इन्फॉर्मेशन है। तो और भी इसके एग्जाम्पल हैं, पर इतने एग्जाम्पल से आप इजीली समझ सकते हैं कि ओरल इन्फॉर्मेशन क्या होती है। ठीक है, तो ये ओरल इन्फॉर्मेशन एक फॉर्म है इन्फॉर्मेशन का। अब नेक्स्ट आती है पिक्टोरियल इन्फॉर्मेशन। पिक्टोरियल इन्फॉर्मेशन का मतलब क्या है? पिक्टोरियल का मतलब है when the information provided by और एक्सट्रैक्ट बाय पिक्चर्स। जब पिक्चर के थ्रू हम इंफॉर्मेशन को निकालते हैं या एक्सट्रैक्ट करते हैं तो उसको हम पिक्टोरियल इन्फॉर्मेशन कहते हैं। जैसे कि बच्चों के लिए स्टोरी टेलिंग बुक्स होती है, जैसे यहाँ पे देखिए थर्स्टी क्रो काफ़ी पुरानी बुक है, ये कहानी भी काफ़ी पुरानी है, हमने बचपन में पढ़ी थी। तो थर्स्टी क्रो देखिए इसमें कुछ लिखा नहीं है, पर ये पिक्चर्स के थ्रू ही ये स्टोरी पूरी बता रहा है कि एक कौवा था, उसको प्यास लगी थी, उसने घड़े में पानी देखा कम था तो उसने कंकड़ डाल के बढ़ा लिया पानी, उसको पी लिया। तो ये स्टोरी टेलिंग बुक है। तो ये देखिए एग्जाम्पल के थ्रू कि मतलब इसने पिक्चर के थ्रू ही पूरी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी। और यहाँ पे देखिए आप जैसे जाते होंगे जब रोड पे, तो देखिए ये स्टॉप का लगा है, ठीक है, ये स्टॉप का है। यहाँ पे स्कूल का लगा है बोर्ड, यहाँ पे पिक्चर से पता चल जाता है कि आगे स्कूल है, स्पीड को, अपनी गाड़ी की स्पीड को थोड़ा धीमा कर लीजिए। या गो लिखा है, वन वे लिखा है, वन वे का मतलब है यहाँ पे वन वे है, तो आपको आराम से चलने की ज़रूरत है। स्पीड टेन लिमिट, तो यहाँ पे ये भी ये पिक्चर बता रही है कि आपको स्पीड अपनी कम करनी है। ये आपके ट्रैफिक लाइट की देखिए इमेज दिखाई गई इसमें, तो इसका मतलब है आगे ट्रैफिक लाइट है, तो आप देख के चलिए। तो आप पिक्चर के थ्रू आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाती है, तो उसको हम पिक्टोरियल इन्फॉर्मेशन कहते हैं। आगे चलते हैं, लास्ट है लास्ट सॉरी सेकंड लास्ट है प्रिंटेड इन्फॉर्मेशन। तो प्रिंटेड इन्फॉर्मेशन का मतलब क्या है? प्रिंटेड इन्फॉर्मेशन मतलब है जो इन्फॉर्मेशन आपको प्रिंट करके दी जाती है। जैसे बुक्स आप पढ़ते हैं, आप लाइब्रेरी में हैं और library science का कोर्स भी कर रहे हैं तो आपको पता होगा लाइब्रेरी में बुक्स होती है, वो प्रिंटेड फॉर्म में होती है। तो वो आपका एक प्रिंटेड इन्फॉर्मेशन है, उससे आप समझ सकते हैं कि मतलब आप प्रिंटेड आपके सामने है तो उसको आप देख के इन्फॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं उसमें से। न्यूज़पेपर है, आप रोज़ ही पढ़ते होंगे न्यूज़पेपर, न्यूज़पेपर आपको प्रिंट फॉर्म में आता है, प्रिंट होके आता है, तो आप देखिए उसमें प्रिंटिंग होता है तो वो टेक्स्ट होता है, तो वो भी एक प्रिंटेड इन्फॉर्मेशन है, ठीक है। तो यहाँ पे इसकी डेफिनेशन क्या है, the information which is form in of print text known as printed information. तो मैंने सबसे ईजी डेफिनेशन यहाँ पे लिखी है जिससे कि आपको आसानी से समझ आ सके। तो प्रिंटेड इन्फॉर्मेशन क्या होती है? जो इन्फॉर्मेशन प्रिंट फॉर्म में होती है यानी छपी हुई होती है, वो इन्फॉर्मेशन प्रिंटेड इन्फॉर्मेशन होती है। तो आगे चलते हैं, आगे है डिजिटाइज्ड इन्फॉर्मेशन यानी डिजिटल। आजकल हम लोग डिजिटल युग में जी रहे हैं, तो डिजिटाइज इन्फॉर्मेशन का मतलब है when the information is in digital form called digitize information. क्या होती है इन्फॉर्मेशन जब डिजिटल फॉर्म में होती है तो उसको डिजिटाइज इन्फॉर्मेशन कहते हैं। जैसे डिजिटल वॉच है, आप देखिए हाथ में पहनते हैं, वैसे आपको घड़ी आपने पहले देखी होगी, पहले आती थी तो वो सुई वाली आती थी, उसमें सुई के थ्रू हम समझते थे कि कितना बजा है, कितना टाइम हुआ है। पर आजकल डिजिटल वॉच आ गई है जिसके थ्रू वो लिख के दे देता है कि इतना टाइम हो चुका है। ये आपको दिख रहा होगा इमेज में, तो ये आपका डिजिटलाइज कर दिया है उसने उसको, ठीक है। तो डिजिटल फॉर्म में हो गया तो ये इन्फॉर्मेशन डिजिटल हो गई। यहाँ पर सीडी आप मूवी देखते थे या कोई सीडी किसी क्या कहते हैं लेक्चर की होती थी, या आप लेक्चर देखते हैं यूट्यूब पे, सब डिजिटाइज फॉर्म में होते हैं। या आप सॉन्ग सुनते हैं वो भी डिजिटाइज फॉर्म में होते हैं, क्योंकि सॉन्ग तो लिखा तो प्रिंटेड फॉर्म में गया था पर उसको डिजिटाइज कर दिया गया, डिजिटल फॉर्म में चेंज कर दिया गया। डिजिटल फॉर्म में चेंज करने के लिए हम क्या करते हैं, बाइनरी डिजिट यूज करते हैं, जीरो और वन के फॉर्म में उसको हम डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। तो यहाँ पे डिजिटाइज इन्फॉर्मेशन में इतना ही है कि जब किसी इन्फॉर्मेशन को डिजिटल कर दिया जाता है, यानी डिजिटाइज फॉर्म में जीरो वन के फॉर्म में बदल दिया जाता है, तो वो डिजिटल इन्फॉर्मेशन हो जाती है, ठीक है। अब आइए आपको मैं बताता हूँ कि प्रोसेसिंग कैसे की जाती है data की। तो यहाँ पे देखिए सबने घर में फल वल लिए होंगे, फ्रूट्स लेने मंडी जाते होंगे, ठीक है। तो ये आपका डेली लाइफ का एग्जांपल है, मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा था डेली लाइफ के एग्जांपल से आप अच्छे से समझ सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे चार यहाँ पे नाम दिए गए हैं। यहाँ पे देखिए एप्पल, पपाया, मैंगो, ऑरेंज, ठीक है। यहाँ पे चार नाम दिए गए हैं। तो ये आपके लिए क्या है, ये क्या है, ये आपका है data, ठीक है। ये आपका data है, क्योंकि आपको नहीं पता ये क्या है, मतलब एप्पल दिया, पपाया दिया, मैंगो दिया, ऑरेंज दिया, तो आपके लिए data ही हुआ, इनके लिए इनसे कोई आपको इन्फॉर्मेशन तो मिल नहीं रही है।
यहाँ पे एक ये नंबर दिया है मैंने चार सात तीन छः, ये भी एक इन्फॉर्मेशन नहीं है, ये एक data है, ठीक है। नीचे यहाँ पे देखिए दो सौ, तीन सौ, छः सौ, दो सौ, ये भी एक data है, क्योंकि इसके थ्रू भी आपको नहीं पता चल रहा है। और ये ऑर्गेनाइज्ड मैनर में नहीं है, ये देखिए यहाँ पे है, ये यहाँ पे, यहाँ पे, ये ऑर्गेनाइज्ड मैनर में नहीं है, ठीक है। तो ये एक data है, ठीक है। आप समझ सकते हैं कि इनसे कोई काम नहीं कर सकते, इनसे कोई काम नहीं है, इनको आप नहीं समझ सकते, इनका कोई काम नहीं है, कोई ऑर्गेनाइज्ड या स्ट्रक्चरल फॉर्म में नहीं है, तो ये data है, ठीक है। तो हम आगे चलते हैं। अब इनको हम प्रोसेस कैसे करेंगे, इनको प्रोसेस करने के लिए क्या है, इनको प्रोसेस करके हम इंफॉर्मेशन में कैसे चेंज करेंगे। तो अगली देखिए यह है टेबल, ठीक है। यहाँ पे क्या है, पिछले देखिए एप्पल, मैंगो, ऑरेंज, पपाया चार फल थे, तो हमने ऊपर उसमें प्रोडक्ट लिख दिया एक कॉलम में। यहाँ पे देखिए एक कॉलम हमने प्रोडक्ट लिखा, एक में क्वांटिटी लिखी, एक में प्राइस लिखा, ठीक है। तो प्रोडक्ट क्या था, वो जो एप्पल, मैंगो, ऑरेंज, पपाया जो फ्रूट्स नेम थे उनको हमने अल्फ़ाबेटिकल अरेंज कर दिया। देखिए अल्फ़ाबेटिकली अरेंज है ये, ठीक है। तो अल्फ़ाबेटिकली अरेंज कर दिया, उसके बाद उनकी क्वांटिटी उनके सामने लिख दी है। जैसे एप्पल फोर के जी है, मैंगो सिक्स के जी है, ऑरेंज थ्री के जी है, पपाया सेवन के जी है। अगर मैं के जी नहीं लिखता तब भी आपको नहीं पता चलता कि चार क्या। अगर मैं के जी नहीं लिखता, लिख देता कि सिर्फ चार या छः तीन सात, तो आपको क्या पता चलता कि ये चार क्या है। पर मैंने के जी लिख दिया तो आपको इन्फॉर्मेशन मिल गई कि ये चार किलो है, ठीक है। आगे यहाँ पे मैंने प्राइस लिखा ऊपर, और यहाँ मैंने नीचे तीन सौ, छः सौ, दो सौ, दो सौ लिख दिया, तो इसका मतलब क्या है, तीन सौ इसका प्राइस है, मतलब तीन सौ रुपये, ठीक है। ये चार किलो टोटल तीन सौ रुपये के हैं, ये छः ये छः किलो टोटल छः सौ रुपये के हैं, ठीक है। तो आपको इनसे प्राइस से एक इन्फॉर्मेशन आपने जनरेट कर ली। जहाँ पे देखिए ये एक इन्फॉर्मेशन पूरी हो गई, ये आपने टेबल फॉर्म में एक ऑर्गेनाइज्ड मैनर में आपने उतार ली है इसको, तो ये आपके लिए एक इन्फॉर्मेशन हो गई। इससे आपको क्या इन्फॉर्मेशन मिल रही है कि जो चार किलो एप्पल हैं वो तीन सौ रुपये के आते हैं, जो छः किलो मैंगो है वो छः सौ के आते हैं, तीन किलो ऑरेंज है वो दो सौ के आते हैं, या सात किलो पपाया है वो दो सौ रुपये का आता है। ये आपको इन्फॉर्मेशन मिल गई। पर आपको यहाँ तो इन्फॉर्मेशन नहीं मिल रही थी ना, यहाँ पीछे आपको ये इन्फॉर्मेशन नहीं थी, ये तो सिर्फ data था ना। तो इसको हमने कैसे प्रोसेस किया, यहाँ पे आपने देखा होगा इस टेबल के रूप में हमको उसको प्रोसेस कर दिया, यानी इसको हम एक स्ट्रक्चरल फॉर्म में लगा दिया, तो ये हो गया एक इन्फॉर्मेशन, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। अगली वीडियो में आपको नए टॉपिक ले लाऊंगा और एमसीक्यू की वीडियो भी चलती रहेंगी चैनल पे। आप अगर इस वीडियो की पीपीटी चाहते हैं तो आप मेरे Telegram चैनल से जुड़ के उस पीपीटी को प्राप्त कर सकते हैं, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और आप मुझे Twitter पे भी फॉलो कर सकते हैं, Telegram पे भी फॉलो कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसको Like करिएगा और चैनल को मेरे Subscribe कर लीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Okay, God bless you all, thank you.